Hello viewers, welcome to Tarot with Ishvari. Thank you so much for your love and support. आज ये Video बहुत ही खास होने वाला है। सो, आज इस Video में आप जानेंगे कि प्रभु श्री रामचंद्र जी आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाह रहे हैं, आपको क्या गाइडेंस देना चाह रहे हैं, ऐसे कौन सी बातें हैं जिनके ऊपर आपको फोकस करना चाहिए, फिर आपके लाइफ के किसी भी एस्पेक्ट पे क्यों ना हो। इस Video को मैं ओपन रख रही हूँ यूनिवर्स की तरफ से, प्रभु श्री रामचंद्र जी की तरफ से, कि जो भी मैसेज मुझे आएंगे through psychic ability plus tarot cards, वो सारी इंफॉर्मेशन आज आप तक पहुँचेगी। इसके लिए मैंने थ्री पाइल्स जो है ये यहाँ पे रखे हुए हैं, pile number one, pile number two, pile number three. जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, pile number one is Shri Ram ji, pile number two is Hanuman ji, pile number three is Vishnu ji. अब आपके दिलो दिमाग में जो भी चीज़ चल रही हो, जो भी पाइल, जो भी देवता, जो भी नंबर, जो भी कलर, जो भी एनर्जी आपको खींच रही है आपकी तरफ, फिर वो एक पाइल हो सकती है, दो पाइल हो सकती है या तीनों पाइल हो सकती है, जो भी है, जो आपके लिए बस मैसेजेस बने हुए हैं वो आप तक पहुंचेंगे। पूरा ध्यान लगा के, इंटुएशन लगा के तीनों पाइल के ऊपर मेडिटेट करना है। यहाँ पे एक फ़ोटो मिल जाएगी आपको, बहुत डीप लेवल पे आप मेडिटेट कर सकते हैं, Video को पॉज करके भी मेडिटेट कर सकते हैं और फिर पाइल का चुनाव करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइम्स टाइम दिए गए हैं, वहाँ पे जाके क्लिक करके आप अपनी रीडिंग कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो जो भी नए आए हुए हैं यहाँ पर, उनके लिए एक थोड़ा सा छोटा सा मैसेज है। ये मैसेज, ये Video तो ओपन है ही, बट आपकी एनर्जी, फ्रीक्वेंसी, वाइब्रेशंस इसके साथ जुड़ जाती है जब आप रियली इंटुइशन के साथ पाइल का चुनाव करते हैं। बट कभी कभार आपको अगर फीलिंग आ रही है कि ये मेरे सिचुएशन के खिलाफ है, ये तो चल ही नहीं रहा, ठीक है, मेरे लाइफ में, तो आप दूसरे पाइल का चुनाव कर सकते हैं। आपकी एनर्जीज अलाइन नहीं हुई है उस वक्त, ठीक है। तो चलिए, अब तक आपने पाइल का चुनाव किया हुआ होगा, तो वैसे ही चैनल को Subscribe कर लीजिए। Video पसंद आ गई तो उसको लाइक कर लीजिए, अपने परिवार के साथ, दोस्तों के साथ इसको share ज़रूर करें, क्योंकि उनको भी पता चलना चाहिए उनके लिए क्या मैसेजेस हैं, ठीक है। तो चलिए, मैं मिलती हूँ आपसे आपके रीडिंग में।
हेलो व्यूअर्स, हेलो सब्सक्राइबर्स, जिन्होंने भी पाइल नंबर वन का चुनाव किया है, ये पाइल वन है। जस्टिस, सबसे पहले तो जस्टिस, तो आपके लाइफ में जस्टिस मिलने वाला है। प्रभु श्री रामचंद्र जी आपको ये कह रहे हैं कि आपके जीवन में जस्टिस आएगा, आपको क्लैरिटी मिलेगी, इंटीग्रेट होंगी चीज़ें आपके जीवन में, आपके परिवार से आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। अगर कुछ लीगल इश्यूज चल रहे हैं आपके जीवन में, उसका सॉल्यूशन भी आपको मिलने वाला है। कॉज एंड इफ़ेक्ट के साथ क्या कारण है, ये क्यों हुआ और इसका परिणाम क्या होगा, इन डिटेल क्लैरिटी आपको मिलने वाली है। आपके लाइफ में अभी जो भी सिचुएशन चल रही है वो आपके लाइफ का सबक है, वो सबक आपको सीखना चाहिए। बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है ये, मैं इसको यहाँ पे प्लेस कर देती हूँ। अब हम देखते हैं टैरो कार्ड से कि क्या है मैसेज, क्या है गाइडेंस, क्या है ब्लेसिंग्स आपके जीवन के लिए, आपके जीवन में जो भी पड़ाव चल रहा है। सबसे पहले कार्ड ये गिर गया तो मैं इसको ले रही हूँ। गाइस क्यों ओवर थिंकिंग कर रहे हो? बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग चल रही है आपकी। डोंट डू दैट. देखिए यूनिवर्सली जो भी जितने भी कार्ड्स गिरेंगे मैं सारे ले लूँगी, बट मैं चाहूँगी कि बेसिकली मैं फोर कार्ड्स निकालूँ। सो, जो भी व्यूअर्स सब्सक्राइबर्स ये देख रहे हैं, प्रभु श्री Ram Ji आप क्या उनको संदेश देना चाहते हैं, वो संदेश उन तक पहुंचाने के लिए आप इस कार्ड के ज़रिए उनको सारी चीज़ें बताइए। जैसे कि मैंने कहा मैं फोर कार्ड निकाल रही हूँ और ये एक कार्ड डिवाइनली गिर गया था। आपका बॉटम ऑफ डेक जो आया है वो आया है three of swords. So definitely बहुत सारे लोग जो है वो हार्ट ब्रेक से गुजर रहे हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं। आपको जस्टिस मिल रहा है, लाइफ का लेसन के पड़ाव पे हो आप। आपने बहुत कुछ सेक्रीफाइस किया हुआ है, प्लस आपको आपके जीवन में इसका कारण और परिणाम, इन दोनों चीज़ों में सोचने की, समझने की क्षमता अभी जो भी सिचुएशन आपके लाइफ में चल रही है ना, वो दे रही है। तो ये दो कंडीशंस अभी आपकी चल रही है। अब हम देखते हैं कि आपके लिए क्या ब्लेसिंग्स है, क्या मैसेजेस है। ओके, सो देखिए यहाँ पे ना नाइन की एनर्जी एंड थ्री की एनर्जी बहुत ज़्यादा आई हुई है। मतलब see, three of swords, three of pentacles, knight of swords, these all numbers are number three.
Nine of swords, nine of cup, nine of pentacle, मतलब क्या है? वाव एनर्जी आई हुई है गाइस, वाव एनर्जी। सबसे पहले प्रभु श्री रामचंद्र जी आपसे ये कहना चाह रहे हैं कि आपके जीवन में आपका जन्म आपके लिए नहीं हुआ है। जब आप अपने लिए जिएंगे, अपने बारे में सोचेंगे तो आपको कुछ हासिल नहीं होगा। आपको आपका जीवन समाज के लिए समर्पित करना चाहिए। सामाजिक तौर पे आपको काम करने चाहिए। डेफिनेटली आपका जन्म अपने लिए हुआ ही नहीं है। वैसे भी नंबर नाइन का जन्म होता है वो जन कल्याण के लिए होता है, तो आपका जन्म जो है वो जन कल्याण के लिए हुआ है, तो जन कल्याण करना ज़रूरी है। यहाँ पे मुझे ये एनर्जीज आ रही है ना, अभी आप किसी के साथ डील कर रहे हैं, तीन लोगों की एनर्जी आई है यहाँ पे। बट ये जो टीम वर्क है ना, ये टीम वर्क में आपको सबक सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी आप सीख नहीं रहे हैं। यहाँ पे जो एनर्जी आई है नॉलेज की एनर्जी है। आप अपने नॉलेज का इस्तेमाल अगर राइट डायरेक्शन में करेंगे तो सक्सेस आपको मिलेगा। फाइनेंस, मटेरियल स्टेबिलिटी और एक कंफर्ट लाइफ आपको मिलेगी। बट कब? जब आप अपने ऊपर काम करेंगे, आप समाज के लिए काम करेंगे, तब जाके आपको ये सब कुछ मिलेगा। हाथ पे हाथ धरे बैठे कुछ नहीं मिल सकता है, बैठे नहीं रहना है, आपको काम करना ज़रूरी है और वो भी बहुत तेज़ी के साथ। आपके जीवन में कम से कम नौ महीनों की साइकिल जो है वो चल रही है। आपके जीवन में बदलाव जो है ना नाइन मंथ्स के साइकिल में चल रहा है। कुछ कुछ छोटे छोटे चेंजेस भी है वो नाइन डेज में चल रहे हैं, but maximum level of nine month की साइकिल आपके लाइफ में चल रही है। तो वो पॉजिटिव कन्वर्ट करना या आपके हाथ में है। और मैं देख पा रही हूँ कि Ram Ji आपको कह रहे हैं कि वो पॉजिटिवली कन्वर्ट हो सकता है, बट अगर आप कुछ करें तो, अगर आप कुछ नहीं करते हैं तो आपके जीवन में ये जोन जो अभी चल रहा है करंट सिचुएशन, देखिए ये सिचुएशन अभी की है ना, आगे तो गाइडेंस ब्लेसिंग्स आपके लिए आया है, जन कल्याण के लिए काम करो, यूनिवर्स के लिए काम करो, सोसाइटी के लिए काम करो, ठीक है। तो आपके लिए ये संदेश है, आपके नॉलेज का इस्तेमाल जो है वो आपको जन कल्याण के लिए करना है और वो बहुत तेज़ी के साथ करना है। बट आपके जर्नी में आप अकेले ही नज़र आ रहे हो, आपको किसी की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जो भी लोग अभी टीम वर्क, हार्ड वर्क, अपने साथ पार्टनरशिप, इन सभी में अगर जूझ रहे हो ना, तो आप गलत डायरेक्शन में हो आपके जीवन के, इसीलिए आपको अपने लाइफ का लेसन मिल रहा है, ठीक है। आपको इस जोन को छोड़ के, इस जोन को छोड़ के अपने ऊपर काम करना है, सोशल वर्क करना है, सोशली एक्टिवेटेड रहना है।
कम से कम आप ना एम बना लो, मैं आज नए नौ लोगों से मिलूँगा, मिलूँगी, ठीक है। इससे क्या होगा, अचानक से ऐसे स्माइल भी दे सकते हो आप किसी को, तो आपकी ना वो एनर्जी फ्लो हो जाएगी। ये जो एनर्जी है ना, स्टक एनर्जी, ये तभी फ्लो होगी जब आप सामाजिक एक्टिवेटेड रहेंगे। ग्रेट। तो चलिए अब हम ये देख लेते हैं कि क्या है प्रभु श्री रामचंद्र जी के साथ में और ऐसी कौन सी ऊर्जा है जो आपको मैसेज देना चाह रही है। ये इंडियन टैरो है, एंशिएंट इंडियन टैरो। इससे हम देखेंगे कि ऐसी कौन सी ऊर्जा है अभी इस वक्त आपको गाइडेंस दे रही है, आपको ये बता रही है कि आपको क्या करने की ज़रूरत है। ओके, ये कार्ड आ गया है, तो चलिए देखते हैं कि क्या है ये card. Page of pentacle, amazing guys, देख रहे हैं नाइन ऑफ पेंटिकल आपका फाइनल डेस्टिनेशन है। कंफर्ट जोन में आप फाइनेंशियल स्टेबल रहेंगे, आप जो हार्डवर्क करेंगे स्लोली मिलेगा, नाइन साल भी लग सकते हैं, नाइन इयर्स भी लग सकते हैं आपको इस चीज़ के लिए, लेकिन मिलेगा ज़रूर। लेकिन इसकी शुरुआत अभी हो चुकी है। आपको अपने अंदर नई आइडियाज़, मैनिफेस्टेशन, फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी, इन सबको ग्रैब करना है, साथ ही में अपने स्किल्स को डेवलप करना है। ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप जो भी सीखेंगे उसके अंदर फेल हो जाएंगे, ठीक है। तो ये होने नहीं देना है। साथ में आपकी जो प्रोसेस है, प्रोग्रेस है, इसमें लैक कर रहे हो आप, क्योंकि आपको सही पाथ नहीं पता, क्योंकि इस जोन में रहोगे तो क्या होगा, डेफिनेटली आप नहीं कर पाओगे, बट आपके अंदर वो क्षमता है, आप कर सकते हो। इसके लिए आपको सोशली एक्टिवेटेड रहना बहुत ज़रूरी है, अपने स्किल्स को डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। वेरी वेरी गुड गाइज, क्योंकि अभी जो हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, अगर अभी आपने देखा होगा टाइम तो इट्स इलेवन इलेवन, ये अपने आप में बहुत खूबसूरत नंबर है और ये भी नंबर इलेवन ही आया है। सो डिवाइन यूनिवर्स पावर्स जिनको भी आप मानते हैं, प्रभु श्री रामचंद्र जी आपको ये कह रहे हैं, बदलाव का समय आ चुका है, अपने अंदर बदलाव करिए। तो अब हम देखेंगे कि क्या है एंजल का मैसेज आपके लिए, क्या है Ram Ji का मैसेज आपके लिए, आपके जीवन में ऐसा क्या है जिसके ऊपर आपको फोकस करने की ज़रूरत है। लेट्स सी, दो कार्ड आ गए। ओके, रिकंसीडर, आपने अपने जीवन में कुछ चीज़ें ना छोड़ दी है, आपको उसके ऊपर सोचने की ज़रूरत है। फिर वो आपका करियर हो, आप किसी पुराने दोस्त हो जिनको आपने छोड़ा है, या आपके कोई पुराने रिलेटिव्स हो जिनको आपने छोड़ा है, या आपका पुराना नॉलेज हो जिसको आपने छोड़ा है, जिसको इम्प्लीमेंट करना अब आप नहीं कर रहे हो, आप किसी और ही काम में फंस चुके हो, तो आपको उसके तरफ ध्यान देना ज़रूरी है। रिकंसीडर करें इसको। और ये जो सेकंड कार्ड आया है, देखिए कार्ड कितना कितना मतलब मैं क्या कहूँ, मैं मुझे सच में शब्द नहीं मिल रहे। इट्स हेल्पफुल पीपल्स। आपको समाज में दूसरों की मदद करनी चाहिए। देखिए ये कार्ड्स भी यही बता रहे हैं, एंजल कार्ड्स भी यही बता रहे हैं। आपका जन्म डेफिनेटली, ये जो भी वीडियो देख रहा है, आपका जन्म अपने लिए नहीं हुआ है। आप जब भी अपने लिए जिएंगे ना, आपको दुख मिलेगा। आप जब अपने लिए जिएंगे आपको दुख मिलेगा। आप जब समाज के लिए जिएंगे आपको सक्सेसफुली सेटिस्फैक्शन भी मिलेगा। समाज के लिए जितना कर पाओ आप कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा अपने नॉलेज का इस्तेमाल करो दूसरों के लिए। बॉटम ऑफ डेक क्या है? रिसोर्स पीसफुल रिजोल्यूशन। देखिए कितना खूबसूरत कार्ड है ये, बहुत ही खूबसूरत कार्ड है। सभी शांति से सब कुछ हो जाएगा, लेकिन बस आपको इस जोन से निकलने की ज़रूरत है। आप सेवन चक्रा मेडिटेशन कर सकते हैं, नवग्रह शांति मंत्रा सुन सकते हैं। जिस घर में आप रह रहे हैं उस घर में वास्तु के लिए आप मंत्रास चला सकते हैं, उसकी ऊर्जा भी आप ले सकते हैं। तो चलिए देखते हैं और क्या है ओरेकल मैसेज आपके लिए। प्रभु श्री रामचंद्र जी से क्या कह रहे हैं वो आपको कि आपके लिए क्या सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होनी चाहिए आपके जीवन में। आस्क फॉर अ साइन। देखिए आपको आसपास ना बटरफ्लाइज नज़र आ रहे होंगे, गार्डन में आपको घूमना चाहिए, थोड़ा मून साइकिल आपकी तरफ इफेक्ट कर रही है। और आपको ना बेसिकली ना बिना चप्पल के ज़मीन के ऊपर चलना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। आपका अर्थ एलिमेंट जो है वो डिसबैलेंस है, उसको बैलेंस करने की ज़रूरत है। इसका बॉटम ऑफ डेक जो है वो आया है मैनिफेस्टेशन। सी, यहाँ पे भी मैनिफेस्टेशन आया, यहाँ पे भी मैनिफेस्टेशन आया, यहाँ पे भी मैनिफेस्टेशन आया, रिकंसीडर आया। इसका मतलब कुछ तो चीज़ है जो आपने छोड़ी हुई थी आपके जीवन में, जो आपको अभी उसके ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है। चलिए अब ये देख लेते हैं, ये सब कुछ तो हमने देख लिया कि क्या चाहिए, क्या करना चाहिए, ये वो ये वो सब कुछ, बट ये मिलेगा कब आपको? मिलेगा कब? जो भी आपकी मैनिफेस्टेशन है, जो भी एफर्ट्स है, अगर जो भी मैसेजेस आपको आए हैं, अगर ये आपको, आप ये करते हैं, ठीक है, इस जोन से अगर बाहर आते हैं और कुछ करते हैं, तो आपको कब तक बेसिकली मिल जाएगा जो भी क्लैरिटी है, कंफर्मेशन है, या फिर आपका खुद का सेल्फ अवेयरनेस है, ये कब तक मिल जाएगा?
ओह वाओ, समर। अगले गुरुवार तक आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। देखिए गुरुवार भी आ गया, नंबर थ्री। आपके लाइफ में नंबर थ्री बहुत एक्ट कर रहा है। अभी के लिए वो नेगेटिव है, उसको आपको पॉजिटिव कन्वर्ट करना ज़रूरी है। द वर्ल्ड का card, delay but long lasting success would be there rainy season, बारिश तक, द वर्ल्ड का कार्ड। ठीक है, तो आपको अब ये क्लैरिटी मिल गई होगी कि मुझे अपने लाइफ में कैसे चलना है। देखिए आप ना अपने बारे में कम सोचिए, अपना समाज के बारे में, अपनों के बारे में, इवन रादर अपनों के बारे में भी मत सोचिए, क्योंकि ऐसा कॉम्बिनेशन का कार्ड का आना, इसका मतलब कहीं ना कहीं मोटिवेशनल स्पीकर, साधु या फिर स्पिरिचुअल गाइडर, इसकी तरफ, या सोशल वर्कर, एनजीओ चला सकते हैं, ऐसा कुछ ना कुछ तो आप ज़रूर कर सकते हैं। इसके लिए आपको डेफिनेटली करना चाहिए। इस जोन से बाहर निकलिए, डिप्रेशन से बाहर निकलिए, मैनिफेस्ट जो भी चीज़ें आप पुरानी कर रहे थे, अभी की बात नहीं करिए क्योंकि यहाँ पे रिकंसीडर आया है ना, तो पुरानी जो चीज़ें आप हासिल करना चाह रहे थे, जो कि आपके सर्कमटेंसेस की वजह से आप भूल चुके हैं, उसको याद करें। ठीक है, क्योंकि बॉटम ऑफ डेक आपका आया पीसफुल रेजोल्यूशन और सोशली एक्टिवेटेड रहना। गाइज मुझे एंटिटेटिवली जो मैसेजेस आ रहे हैं ना, वो मैं आपको बता रही हूँ। यहाँ पे ना मुझे बेसिक नोट पे यही पता चल रहा है, आपके लाइफ के अंदर एक शैडो है, ये शैडो आपको दूर करनी है, आपको अपनी एनलाइटमेंट करनी है, तब जाके अपना सेल्फ अवेयरनेस जब आपको आ जाएगा ना, तो ऑटोमेटिकली आपके जीवन में सारी चीज़ें आ जाएगी। लेट गो करना सीखिए, छोड़ना सीखिए, अपने आप का पोटेंशियल जानिए, सॉरी गाइज, अपने आप का पोटेंशियल जानिए, नो योर वर्थ। ठीक है, जो भी रेमेडीज़ बताई गई है ज़रूर करिएगा। चलिए अभी अभी के लिए मैं लेती हूँ अलविदा। अगर कुछ भी आपका सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, वीडियो के मार्फत आपको मिल जाएगा उसका जवाब। और जो भी लोग इंटरेस्टेड है TAROT CARD READING में, वो न्यू बैच स्टार्ट हो रही है, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, उसकी डिटेल्स भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। तो ये रीडिंग कैसे लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक कर लीजिएगा, वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस आपकी तरफ आते रहे। ठीक है, थैंक यू सो मच। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। हेलो पाइल नंबर टू, जिन्होंने भी पाइल नंबर टू का चुनाव किया है, स्ट्रेंथ का कार्ड Hanuman Ji का, नंबर आठ का card, very powerful number and very powerful card.
आपके अंदर स्ट्रेंथ है, करेज है, कंपैशन है, फोकस है, आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। ये कंडीशंस, ये एबिलिटी आपके अंदर है और Hanuman Ji की ब्लेसिंग्स तो डेफिनेटली आपके अंदर, आपके लिए वो लगातार अपनी जो ब्लेसिंग्स है वो आपको दे रहे हैं। इसके अंदर बस आपको एक चीज़ करना है, ग्रैटिट्यूड फील करके वो जो एनर्जी है, वो जो ब्लेसिंग्स है उसको एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्टेंस पाइल नंबर टू आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब हम ये देखेंगे कि टैरो कार्ड के ज़रिए क्या है ऐसे मैसेजेस जो Hanuman Ji और प्रभु श्री रामचंद्र जी आपको देना चाह रहे हैं। चलिए तो देखते हैं प्रभु श्री रामचंद्र जी और Hanuman Ji जो है वो क्या मैसेजेस है, क्या ब्लेसिंग्स है वो आपको देना चाह रहे हैं। देखिए ये ना डिवाइनली कार्ड गिर गया तो मैं इसको ले रही हूँ। अभी मैं फोर कार्ड निकालूंगी जो आपके जीवन के ब्लेसिंग्स बताएंगे, आपके जीवन में क्या फोकस करना है ये बताएंगे, साथ ही में आपको आपके सिचुएशन के ऊपर कैसे डीलिंग करनी है ये बताएंगे और ऑल ओवर आपकी लाइफ के लिए क्या बेनिफिशियल है ये बताएंगे। तो चलिए देखते हैं। वाओ, आप बहुत खूबसूरत कार्ड आया है ये। Pile number two, pile number one में भी ये कार्ड आ गया था। सो I think आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे थे पाइल नंबर वन और टू, क्योंकि पाइल नंबर वन की एक्चुअल में कंडीशंस बहुत अलग है। Let's see आपकी क्या है। बॉटम ऑफ डेक जो है सिक्स ऑफ कप का कार्ड आया है। वाओ, वेरी गुड गाइज। अगर आपने पाइल नंबर वन का चुनाव किया होता तो आपके सर्कमटेंसेस, आपके मैसेजेस बहुत अलग होते। आपके अंदर वो पोटेंशियल है कि आप अपने चीज़ें चेंज कर सकते हो, अपने पुराने दोस्तों से मिलके, अपने पुराने रिश्तेदारों से मिलके, या अपने पुराने प्लेसेस पे जाकर विजिट करके, कुछ टूर करके, क्योंकि आपका बॉटम ऑफ डेक जो आया है वो आया है पुरानी लोगों से, जगह से आपको गेन मिलेगा, आपको एक अंदरूनी शांति मिलेगी, पीस मिलेगा और उसी के साथ एक स्टेबिलिटी के लिए, इमोशनल प्रोग्रेस के लिए एक डीलिंग एनर्जी जो है वो आपके अंदर आ रही है कि यस, अगर पास्ट में मैंने ये सब कुछ किया है, हैंडल किया है, मुझे ब्लेसिंग्स मिली है, तो now present में भी मुझे ये सब कुछ मिलेगा। वेरी गुड। अपने आप से कुछ छुपाइए मत, आपके अंदर जो स्ट्रेंथ है उसको ज़रूर निकालिएगा। Let's see, किसी के भी बहकावे में नहीं आना है। मून एनर्जी यहाँ पे आ चुकी है। मून एनर्जी ये बताती है कि अभी का समय जो आपकी तरफ चल रहा है वो ये है कि डेफिनेटली आपको डिसीजन लेना है कि आपको किस तरफ जाना है। बहुत सारे तीन चार अलग अलग ऑप्शंस हैं, सिमिलर भी ऑप्शंस नहीं है, अलग अलग ऑप्शंस हैं, तो उसके ऊपर आपको गहन विचार करना ज़रूरी है।
वेरी गुड गाइस, मुझे तो ऐसी फीलिंग आ रही है नंबर टू की एनर्जी इसके अंदर बहुत ज़्यादा आ रही है, बिकॉज इमोशनल चीज़ें इसमें मुझे बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। जुड़ाव आपका इमोशन का जो है लोगों के साथ है, समाज के साथ है, आपके अंदरूनी इनर शांति के लिए आप जो डिसीजन लेना चाह रहे हो ना, कहीं ना कहीं ये आपके लाइफ का पुनर्जन्म है, रीबर्थ है। टोटल कन्वर्ट हो जाओगे आप। ये सोचोगे कि अच्छा ये ये भी हो सकता है गाइस कि आप अपने पुराना आप ही का जो पास्ट वर्जन है उससे कुछ सीख के आप डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रहे हो और अपडेट करने के लिए थोड़े से बहक रहे हो कि मैं मुझे खुद को किस तरीके से अपडेट करूं। जैसे कि ये हालत ना Hanuman Ji के साथ भी हुई थी। जब प्रभु श्री राम Hanuman Ji से मिले तब जाके Hanuman Ji को ये रियलाइज़ हुआ कि मैं सच में कौन हूँ। तो आप अपनी आइडेंटिटी ढूंढ रहे हैं कि सच में मैं कौन हूँ, मैंने क्यों जन्म लिया इस धरती पे, मैं मुझे करना क्या चाहिए। तो आपको अभी के सिचुएशन में जो भी मुझे नज़र आ रहा है यहाँ पर, आपको एक मेंटोर की ज़रूरत है, आपको काउंसलिंग की ज़रूरत है, आपको मार्गदर्शन की ज़रूरत है। मार्गदर्शन ज़रूर लीजिएगा और अपने जीवन में एक नए पड़ाव में आ जाइएगा। यहाँ पे तीन की एनर्जी आई हुई है तो ये बताती है कि किसी और की नहीं सुनना, खुद की सुनना, मेंटोर की सुनना। देखिए आपका जो डेस्टिनेशन है वो बहुत ही खूबसूरत है। ऐसे मुकाम आप हासिल कर पाओगे ना लाइफ में ईश्वर की कृपा से, रामचंद्र जी की कृपा से, कि आपको कोई हिला नहीं पाएगा उस जगह से, कभी भी नहीं, कोई भी नहीं। आपके आसपास के लोग हमेशा आपको इन्फ्लुएंस कर करेंगे, करते आए हुए हैं, करते रहेंगे। और आपके अंदर का आप भी जो है ना पास्ट वाला, वो भी आपको बीच बीच में तकलीफ दे रहा है। आपको टोटल ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत है, आपको अपने आप को टोटल अपडेट करने की ज़रूरत है, स्किलफुल काम करने की ज़रूरत है। एक्शन टेकिंग एनर्जी यहाँ पे आई है तो एक्शन लेने की ज़रूरत है, तब जाके आपको स्टेबिलिटी मिलेगी, सक्सेस मिलेगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, जो सक्सेस हम देख रहे होते हैं वो खोखला भी हो सकता है, टूट भी सकता है। तो उसके लिए आपको एक स्ट्रेटजी की, प्लानिंग की, पाथ की ज़रूरत है, जो आपको ट्रांसफॉर्मेशन के बाद ही मिलेगी। तो ट्रांसफॉर्मेशन अपने आप को अपडेट करना, यही बता रहे हैं प्रभु श्री रामचंद्र जी कि आपको पूरी तरीके से चेंज होने की ज़रूरत है। आप अपने ओल्डर वर्जन को भूल जाइए, उससे कुछ अच्छी बातें लीजिए, दूसरों के साथ कंपैरिजन मत करिए अपने आप को, ठीक है। जज करना खुद को और कंपेयर करना इज़ डिफरेंट थिंग. अपने आप से ही आपको कंपैरिजन करना है कि मैं क्या हूँ, कैसे हूँ, मुझे क्या करना चाहिए, मुझे क्या हासिल करना चाहिए और उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ या कर रही हूँ, या मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, बस सोच रही हूँ कि मैं करूँगी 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 बट कर नहीं रहे। ये सोचना बहुत ज़रूरी है।
ठीक है, अगर आपको ये पाना है तो आपको इस फ्लो से जाना पड़ेगा। अपने आप को पहले बदलो आप, क्योंकि आपका जो रूट कॉज है वो आया हुआ है, आपको खुद के अंदर बदलाव ज़रूरी है। तो चलिए अब हम ये देख लेते हैं कि Hanuman Ji के साथ, प्रभु श्री रामचंद्र जी के साथ और ऐसे कौन सी ऊर्जा है जो आपको बताना चाह रही है, मैसेजेस देना चाह रही है मैसेजेस। ये जो टैरो कार्ड्स है, इंडियन एंशिएंट टैरो कार्ड्स, इससे हम जानेंगे कि ऐसी कौन सी ऊर्जा है जो आपके आसपास है जिसके ऊपर आपको फोकस करने की ज़रूरत है। इट्स सेवन ऑफ पेंटिकल्स। देखिए, अनाज जल्दी तो नहीं मिलता, उसके लिए एक प्रोसीजर होती है और यहाँ पे भी वही आया है। एक प्रोसीजर के साथ जाएंगे आप तो आप कुछ हासिल कर पाओगे। अपने आप में डेवलपमेंट करने की, एफर्ट्स लेने की, हार्ड वर्क करने की, लॉन्ग टर्म के बारे में सोचने की ज़रूरत है, इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है। अगर आप ये कुछ नहीं करते हो ना, तो ना आपको लॉन्ग टर्म विजन मिलेगा, लिमिटेड सक्सेस मिलेगा और आपके लाइफ में प्रोसेस स्लो रहेगी, क्योंकि कुछ पड़ाव ऐसे आएंगे फिर आप हाथ पे हाथ धरे बैठे रहोगे कि मैं तो सब कुछ हूँ बट मैं कुछ हूँ ही नहीं। ये एनर्जी आपके अंदर आएगी। सो गाइज, यहाँ पे मैं इस कार्ड को रखती हूँ। अब हम देखते हैं कि क्या है एंजल्स के मैसेज आपके लिए। प्रभु श्री रामचंद्र जी एंजल्स कार्ड के थ्रू आपको क्या बताना चाह रहे हैं, Hanuman Ji आपको क्या बताना चाह रहे हैं, क्या ब्लेसिंग्स है, क्या गाइडेंस है। Let's see. A year from now, जो कुछ भी आपके दिलो दिमाग में चल रहा है, एक साल लगेगा, एक साल के अंदर आप करोगे। और उसके लिए ना आपको सोशली एक्टिवेटेड रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए इन द नियर फ्यूचर दोनों बॉटम ऑफ डेक भी और आपका कार्ड भी, एक साल तो ज़रूर लगेगा आपको, ठीक है, जो कुछ भी आप करना चाह रहे हो। इसमें टाइम कार्ड से भी देखेंगे कि क्या जोन रह सकता है, क्या मिनिमम टाइम रह सकता है छोटी-छोटी अचीवमेंट्स के लिए। लेकिन ये जो कार्ड्स है ये आपके लाइफ का टर्निंग पॉइंट बता रहा है, बिग इवेंट्स को बता रहा है, ठीक है, जिसमें आप अपनी स्ट्रेंथ का इस्तेमाल करके फिर आगे बढ़ेंगे तो आपके जीवन में एक साल तो लगेगा जो हासिल करना है, मैनिफेस्ट करना है, ये सारी चीज़ें होने के लिए। अगले छः सात महीने तो आपको अपने आप को जानने में ही जाएंगे, उसके बाद के तीन चार महीने तो आप डिसीजन लेने में ही जाओगे। थोड़ा सा गाइज आपको स्पीड पकड़ने की ज़रूरत है। आपका सेवन ऑफ पेंटिकल का कार्ड आया, हाथ पे हाथ धरे बैठे नहीं रह, नहीं रह सकते हो आप, आपको कर्म करने की ज़रूरत है। लेट्स सी अब एंजल्स कार्ड्स के थ्रू क्या है वो इम्पोर्टेंट मैसेज, फोकस मैसेज आपके लिए प्रभु श्री रामचंद्र जी और Hanuman Ji के साइड से।
You are safe. तो आपको अपने आप को अकेला महसूस करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि मैं अकेला हूँ, मैं अकेली हूँ, मेरे लाइफ में कोई नहीं है और मैं क्या करूँ, फ्रस्ट्रेट नहीं होना है, इरिटेट नहीं होना है। Bottom of deck is show appreciation. दिख रहा है कितना ब्यूटीफुल कार्ड है, स्ट्रेंथ कार्ड। और टैरो कार्ड के अंदर स्ट्रेंथ कार्ड भी ऐसा ही होता है लायन के साथ, जिसको हम दुर्गा माँ का कार्ड कहते हैं। Very very good cards. So आपको अभी के केस में क्या करना चाहिए, अपने अंदर अपने आप को अप्रिशिएट करना चाहिए, अपने स्किल्स को अप्रिशिएट करना चाहिए, अपने कर्म को अप्रिशिएट करना चाहिए। दूसरों के ऊपर फोकस ना देते हुए खुद के ऊपर फोकस देने की ज़रूरत है, सोशली एक्टिवेटेड रहने की ज़रूरत है। ठीक है, तो चलिए अब हम देखते हैं कि क्या है टाइम पीरियड जो छोटी-छोटी अचीवमेंट्स जो है वो आपके लाइफ में लाएगी। तो टाइम कार्ड क्या बताना चाह रहे हैं प्रभु श्री रामचंद्र जी और Hanuman Ji आपको कि क्या है वो टाइम जोन जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। Judgement, see both card are judgement card, no time indicated but the change will be permanent. क्या बात है, अमेजिंग गाइस, बहुत ही खूबसूरत। चलिए बॉटम ऑफ डेक देखते हैं इसका क्या है। Justice, oh my god, twenty third September, twenty two October atom. Justice का कार्ड ये फर्स्ट नंबर का कार्ड था। मैंने बोला था पहले ही आपको कि आप फर्स्ट एंड सेकंड कार्ड में थोड़े से कंफ्यूज होते हुए मुझे नज़र आ रहे थे। तो अगर आप अभी भी देखना चाह रहे हैं तो देख सकते हैं वो, उसमें भी कुछ मैसेजेस आपके लिए ज़रूर हो सकती है। तो गाइज़ ये रीडिंग जो है वो आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को ताकि आपको बेहतरीन और भी वीडियोस मिले। साथ में अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, उसका जवाब आपको वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा। अगर कोई टैरो कार्ड सीखना चाह रहा है तो न्यू बैच स्टार्ट हो रही है, तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जितने डिटेल्स है वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं टीम को, और टीम जो है वो आपको डिटेल्स जो है एकेडमी की साथ में कोर्स की वो दे देंगे। ब्यूटीफुल रीडिंग हुई है, देखिए आपको ज़रूर इसके ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है, सोशली एक्टिवेटेड रहने की ज़रूरत है। अकेले जर्नी मत बिताइए, जितना आप अकेले रहेंगे आप थोड़ा ट्रैप रहोगे, ठीक है, क्योंकि मुझे साइकिक एनर्जी से जो एनर्जीज आ रही है वो मुझे ये बता रही है आपको सोशली एक्टिवेटेड रहना बहुत ज़रूरी है। आपके पुराने लोग, पुराने दोस्त, पुरानी चीज़ें, इनसे मिलने की भी ज़रूरत है, अपने अपने आप के पुराने वर्जन से मिलने की भी ज़रूरत है। ठीक है गाइस, तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा।
Hello viewers, thank you so much for your love and support. जिन्होंने भी पाइल नंबर थ्री का चुनाव किया है, यानी कि Vishnu Ji के कार्ड का चुनाव किया है, वो अपने जीवन में बैलेंस को ढूंढ रहे हैं और वो जल्दी उनको मिल जाएगा। आपको अपने आप में बदलाव करने की ज़रूरत है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको अपने हेल्थ में बदलाव करने की ज़रूरत है और दूसरों के लिए काम करना ज़रूरी है, दूसरों के साथ काम करना ज़रूरी है, सोशली एक्टिवेटेड रहने के लिए काम करने के लिए ज़रूरी है। आपके सॉल्यूशंस को आपको फाइंड करने की ज़रूरत है। देखिए, Vishnu Ji हमेशा ही दूसरों के लिए अवतार लेते हैं, मानव कल्याण के लिए अवतार लेते हैं, तो आपका अवतार भी इस पृथ्वी पर कल्याण के लिए हुआ है, आपके खुद के नहीं, मानव कल्याण के लिए हुआ है। तो आपको ये सबसे पहला मैसेज है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात है। आपको Ram Ji ये कह रहे हैं कि आपका जो जन्म है वो सामाजिक कल्याण के लिए हुआ है, तो ज़रूर आप दूसरों को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करें, सामाजिक लोगों के साथ जुड़ाव रखें। कोई कम्युनिटी को ज्वाइन कर सकते हैं, कोई एनजीओ को ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर किसी भी ऐसी जगह आप ज्वाइन हो सकते हैं जहाँ से सामाजिक कल्याण होता हो। ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है। किसी आश्रम में भी आप खुले मन से दान भी कर सकते हैं या फिर खुले मन से कर्म कर सकते हैं। बेसिकली यहाँ पे कर्म बताए गए, यहाँ पे कोई डोनेशन नहीं है, पैसों की डोनेशन नहीं है, समय की डोनेशन है। आपको अपना समय समाज में सामाजिक लोगों की हेल्प करते हुए बिताना ज़रूरी है। तो चलिए अब हम ये देखते हैं कि टैरो कार्ड से क्या बताना चाह रहे हैं, ब्लेसिंग्स क्या है, सॉल्यूशंस क्या है, क्या है गाइडेंस, क्या है इम्पोर्टेंट मैसेज, फोकस मैसेज आपके लिए। प्रभु श्री रामचंद्र जी Vishnu Ji के अवतार है और ये आपको क्या बताना चाह रहे हैं। संयम के मूर्त है प्रभु श्री रामचंद्र जी। आपको सभी लोगों को ये पता ही है कि अभी के काल में राम राज्य वापस आना कितना ज़रूरी है। तो संयम, स्वाभिमान और डेडिकेशन बहुत ज़रूरी है। पहला, टोटल चार कार्ड निकलेंगे आपके लिए टैरो कार्ड से। अब हम देखते हैं कि क्या है मैसेजेस। बॉटम ऑफ डेक आया है किंग ऑफ कप। क्या बात है, आप बहुत ही दयावान हैं। अगर आपके तरफ कोई भी आता है और प्यार से कहता है, पूरे रिस्पेक्ट के साथ कुछ भी मांग लेता है, तो आप तत्परता से उसके लिए जो चाहे बन पाए करने की अहमियत रखते हैं। आपके जीवन में मस्कुलिन एनर्जी से प्रॉफिट बहुत ज़्यादा हुआ है, बट उसके अंदर कुछ फेमिनिन एनर्जी भी रही हुई है। अभी के जोन में कहीं आप ट्रैवल भी कर रहे होंगे या फिर ट्रैवल के बारे में सोच रहे होंगे।
तो आपकी बेसिक रूट जो है अभी इमोशनल चीज़ों के ऊपर चल रही है। इमोशनल स्टेबिलिटी चाहिए जो कि अभी मिल नहीं रही है, थोड़ी सी फ्लक्चुएट है, ठीक है, कोई बात नहीं। देखिए किंग ऑफ <laughs> मतलब अगर हम इस कार्ड को अगर जोड़े भी ना किंग ऑफ कप को, तो ये समुंदर के ऊपर बैठे हुए हैं और जो कि इमोशंस के किंग है, और Vishnu Ji भी सेम होते हैं जो समुंदर के ऊपर ही, आपको पता है क्षीर सागर के, क्षीर सागर में Vishnu Ji रहते हैं और हम जितनी भी प्रतिमाएँ देखते हैं तो Vishnu Ji को क्षीर सागर के ऊपर ही देखते हैं। कितना कनेक्टेड कार्ड आया है, वाओ अमेजिंग, बहुत खूबसूरत कार्ड आया है आपका। इसका मतलब डेफिनेटली इमोशनल आपको कुछ यहाँ पे ट्रेडिंग्स भी है दिखाई दे रहे हैं मुझे, कहीं ना कहीं आप उसके अंदर अपने आप को झोंक रहे हो, लेकिन आपकी जो भी जर्नी रही है ना वो प्रैक्टिकल नहीं, आपकी इमोशनल जर्नी रही है। तो चलिए देखते हैं अब आपके लिए क्या है टैरो कार्ड से संदेश। देखिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स, मैं ना ये बिल्कुल ले लूँगी यहाँ पे ये एक कार्ड, इसके नीचे क्वीन ऑफ कप भी है। सो सेवन ऑफ कप ये मुझे पॉपअप हो रहा था बार बार जब मैंने कार्ड उठाया ना। Seven of cup, seven of wands, क्या बता रहे हैं? इतना कंफ्यूजन क्यों है इमोशंस में? हालाँकि इमोशंस के सरताज होने के बावजूद भी इमोशनल स्टेबिलिटी नहीं मिल रही है आपको। आप कर्म नहीं कर पा रहे हो अपने लिए। आपकी नज़र में ना जो दूसरों के लिए ऐसे फटाक से हो जा रहा है वो आपके लिए इतनी मेहनत करवा रहा है। ये आपका कार्मिक जर्नी मुझे नज़र आ रहा है गाइस। इतना कन्फ्यूजन, और इस कन्फ्यूजन के चलते आपको एफर्ट्स उसमें दुगने तीगने चौगने लेने पड़ेंगे, इतने ज़्यादा एफर्ट्स लेना पड़ेगा आपको। सेवन नंबर बैलेंस करिए गाइस। किंग ऑफ पेंटिकल्स, अब अपने आप में एक मस्कुलिन एनर्जी मुझे नज़र आ रहा है क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर कार्ड मस्कुलिन एनर्जी के आ रहे हैं। अगर कोई फीमेल भी देख रही हो तो आपके अंदर की मस्कुलिन एनर्जी की मैं बात कर रही हूँ। तो किंग ऑफ पेंटिकल आपको ये बता रहा है कि यस आप इस मुकाम पे पहुँच जाओगे, लेकिन इमोशनल चीज़ों से नहीं, इमोशनल चीज़ों से बिल्कुल नहीं, प्रैक्टिकल वे में सोचने की बहुत ज़रूरत है आपको, बहुत ही ज़्यादा, तब जाके आप ये चीज़ हासिल कर पाएंगे। आपको किसी को धोखा देना पड़ सकता है या फिर आपके साथ धोखा होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। पेज ऑफ स्वॉर्ड्स, मतलब आज ना मुझे ये महाभारत वाली फीलिंग आ रही है सारी की सारी, क्योंकि मोस्टली ऐसे ही कार्ड्स आ रहे हैं। अभी आप ये कनेक्ट नहीं कर पाएंगे, लेकिन टैरो कार्ड्स महाभारत के कैरेक्टर से भी जुड़े हुए हैं। ओ my God, see your cards, king of cup, king of pentacle, king of wands, amazing. So basically जो भी ये वीडियो देख रहा है ना वो अपने आप में बहुत ही बहुत ही ज़्यादा पावरफुल व्यक्ति है, बट वो अभी कुछ कर नहीं रहे, कुछ कर नहीं रहे हो। आपको सीधा चाहिए किंग की पोजीशन, सीधा किंग की पोजीशन चाहिए अपने लाइफ में, बट अभी आप इस पोजीशन पे हो।
क्या कर रहे हो आप अपने लाइफ में? कुछ नहीं कर रहे हो। करने बहुत ज़रूरी है। आपके अंदर वो काबिलियत है, पोटेंशियल है। आप अपने आप का जो सुपर लेवल का, आपके सोल लेवल का, सोल पर्पस का कुछ नहीं सोच रहे हो आप, प्रैक्टिकल बिल्कुल सोच नहीं रहे हो आप। कुछ चीज़ों को एक्सेप्टेंस नहीं है आपके अंदर। आपको एक्सेप्टेंस लाना बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा। तब जाके आप जीवन में जो हासिल करना चाहोगे ना वो हो जाएगा, नहीं तो नहीं होगा गाइज। इसी चक्कर में अटके रहोगे आप, क्योंकि किंग बनना मतलब बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। बस मैं किंग बनूंगा या बनूंगी इसके बारे में सोचना इज़ नॉट मीन। आप ना बहुत ओवर थिंक कर रहे हो, बहुत ज़्यादा। ये आपको संदेश मिल रहा है कि ओवर थिंकिंग छोड़ो, डू द वर्क. अभी वर्क करने की ज़रूरत है और ये जर्नी आपकी कंटिन्यू रहेगी। बीच बीच में आपको ना लगेगा कि हाँ मैंने अचीव कर लिया, लेकिन नहीं किया आपने अचीव। ये आपकी ना स्मॉल अचीवमेंट है। आपकी साइकिल फिर से घूमेगी, फिर से डाउन आएंगे। आप जितना अप जाएंगे ना, फॉर एग्जांपल अगर आपकी लाइफ में टेन लेवल पे हो तो सीधा लेवल ज़ीरो पे आओगे आप, और फिर स्टार्टअप करोगे और फिर जाओगे आगे। क्योंकि देखिए position down down up down up, और इसमें भी इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं मुझे। तो अपने लाइफ को ना अपने हाथ में लो, दूसरों के हाथ में, दूसरों के विचारों से मत चलो। आप अपने लाइफ में अपने करियर को लेके देखिए, आपके बहुत ज़्यादा कार्ड्स जो है ना, बेसिक आपका जो आया है वो है इमोशंस, जिसके च-, बल, जिसके चलते ना आपको ये सारी चीज़ें, चीज़ों के लिए एक पुश मिल रहा है। वो पुश लेना बहुत ज़रूरी है और काम करना बहुत ज़रूरी है, अपना दिमाग लगाना बहुत ज़रूरी है, तब जाके आप चीज़ें हासिल कर पाओगे। Final destination king of wand का मतलब है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को लो, अपने करियर की रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपने परिवार की रिस्पॉन्सिबिलिटी, सामाजिक रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्योंकि किंग क्या होता है, तीन कार्ड किंग के आ गए ना आपके। किंग क्या होता है, पूरे राज्य को संभालता है, मतलब सोशल वर्क आया। जैसे कि पहले भी इंट्यूटिवली कार्ड्स, इंट्यूटिवली रीडिंग में यही आया है कि आपको सामाजिक कार्य करना बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा। लोगों के साथ घुलना मिलना ज़रूरी है। हालांकि राजा को वो लगता है कि वो नहीं कर सकता, लेकिन राजा भी तो अवतार लेता है, जैसे कि Vishnu Ji है, वो सीधा तो हमसे मिलने नहीं आते, वो तो अपने अवतारों में आते हैं, है ना। उसी प्रकार से आपको भी अपने जीवन में अपने अलग-अलग पहलू, अपने अलग-अलग अवतार, जैसे कि ये सेवन ऑफ कप है ना, आप ही हो ये सारे सेवन।
इसमें से आपको अपना बेहतरीन चुनना है। अगर आपने गलती की तो आपको बहुत कुछ भोगना पड़ सकता है। अपना बेहतरीन वर्जन चुनो और फिर अपनी लाइफ में आगे बढ़ो। ग्रेट। चलिए अब Vishnu Ji और प्रभु श्री रामचंद्र जी आपके लिए और उनके साथ में और ऐसी कौन सी एनर्जीज है जो आपको मैसेज देना चाह रही है, चलिए देखते हैं। ये है Indian tarot, ancient tarots. Let's see आपके लिए क्या मैसेज है। ओके, ये दो कार्ड्स गिर गए हैं, मैं दोनों कार्ड ले रही हूँ आपके लिए। बहुत ही डिवाइनली एनर्जीज आ रही है आपके साथ गाइस। इसको मैं थोड़ा ऊपर शिफ्ट कर देती हूँ, ठीक है। So first energy ten of pentacle. Oh my god, कितना खूबसूरत कार्ड है ये। आप ये चाह रहे हो आपके जीवन में लाना, बहुत डेडिकेशन के साथ ला रहे हो, लेकिन आप फाइनेंशियल क्राइसिस से भी गुजर रहे हो, ये भी चीज़ नज़र आ रही है यहाँ पे। तो आपके जीवन में ना वेल्थ आ रही है, प्रॉस्पेरिटी आ रही है, स्टेबिलिटी आ रही है, फाइनेंशियल बेसिकली मेजरली स्टेबिलिटी आ रही है आपके फैमिली के साथ, लॉन्ग टर्म सक्सेस मिलेगा, आपका कंट्रीब्यूशन ज़्यादा रहेगा आपके फैमिली इन्वॉल्वमेंट में, बट आपको ये सारी चीज़ें करना ज़रूरी है, तब जाके ये चीज़ हासिल होगी आपको। Very good, very very good. Let's see. Wow, ace of pentacle का कार्ड है। अमेजिंग गाइस, आपके जीवन में प्रॉस्पेरिटी, हैप्पीनेस आ रहा है, न्यू बिगिनिंग हो रही है, फाइनेंशियल करियर आपका चेंज हो रहा है, मतलब बेसिकली आपका करियर अपॉर्चुनिटीज इतनी ज़्यादा आएंगी जो आप मैनिफेस्ट कर रहे थे, उसके वजह से अबंडेंस आपको मिलेगा। अगर आप सही डायरेक्शन में जाते हैं, सही प्लानिंग करते हैं तो डेफिनेटली आपको ये मिलेगा, लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो आपके साथ धोखा कंफर्म है, जो कि मैंने पहले भी बताया था कि आपके साथ धोखा हो सकता है, प्लानिंग फ्लॉप हो सकती है अगर राइट डायरेक्शन में आप कोशिश नहीं करेंगे तो। तो चलिए देखते हैं अब एंजलिक मैसेज प्रभु श्री रामचंद्र जी आपको क्या देना चाह रहे हैं और Vishnu Ji आपको क्या देना चाह रहे हैं मैसेजेस एंजल कार्ड से। लेट्स सी क्या है वो message. Choose new direction. Oh my goodness, oh my god, कितना कितना मैचिंग हो रहा है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपके लिए। चूज न्यू डायरेक्शन, आप अपना पाथ चेंज करो, लाइफ पाथ चेंज करो, आपको बदलाव की बहुत ज़रूरत है, सख्त ज़रूरत है। Bottom of deck is if you believe in yourself. Planning is most important guys, आपके लिए प्लानिंग बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा। लेट्स सी क्या है फोकस मैसेज आपके लिए। ऐसे आपके लाइफ का कौन सा एस्पेक्ट है जिसके अंदर आपको फोकस करने की ज़रूरत है। Ram Ji आपको क्या कहना चाह रहे हैं, किस चीज़ में आपको फोकस करने की ज़रूरत है।
अपने आप के अंदर के ट्रस्ट को डेवलप करो। कहीं ना कहीं ना आप वीक हो रहे हो अपने आप में। सेवन ऑफ कप ये बता रहा है ना, कंफ्यूजन बहुत चल रहा है कि ये सही है या नहीं है, मैं क्या करूँ, मेरे लिए क्या सही है, बहुत कंफ्यूजन चल रहा है। आप पहले उसके उसके ऊपर क्लैरिटी लाओ, मेहनत करो उसके ऊपर। लेट्स सी, जैसे कि मैं ये नहीं देखती लेकिन मैंने ये शफल क्यों की है, रियली I don't know, क्योंकि बाकी बाकियों के रीडिंग्स में मैंने बस दो ही कार्ड निकाले थे, एक बॉटम एंड एक शफल कार्ड, बट इसमें ऑलरेडी आ चुका है तो मैं ये भी लूँगी और बॉटम का भी लूँगी। फिजिकल आउटलेट, आपको बाहर घूमने की ज़रूरत है, थोड़ा सा फिजिकल एक्टिविटी करने की ज़रूरत है। एक्सरसाइज हो सकती है, डांसिंग हो सकती है, योगा हो सकता है, ये आपको करने की ज़रूरत है। Let's see the bottom. Expression, express होना बहुत ज़रूरी है आपको। और ये सारी चीज़ें ना मुझे ना एक कम्युनिटी के तरफ इशारे कर रही है कि आपके जीवन में ना आप किसी कम्युनिटी से जुड़ेंगे, डेफिनेटली आप किसी ना किसी कम्युनिटी से जुड़ेंगे। चलिए अब देख लेते हैं कि ये सारी चीज़ें तो आपकी लाइफ में हो भी रही है, चल भी रही है, लेकिन ये मिलेगी कब? ठीक है, Ram Ji आपको ये बताए, प्रभु श्री रामचंद्र जी आपको ये बताए इस कार्ड के ज़रिए, टाइम कार्ड्स के ज़रिए कि आपके लाइफ में ये जो बदलाव है, ये जो ट्रांजिशन है, ये कब आ रही है, ये ट्रांजिशन कब आ रही है? मई के मंथ में। मई मंथ में ये वीडियो आप जब भी देख रहे हैं, मई मंथ में, नेक्स्ट मई मंथ में आपके जीवन में ट्रांसफॉर्मेशन आने वाला है। Let's see the bottom. March, देखिए अगर नेक्स्ट मंथ मार्च है तो मार्च, नहीं तो मई, ये दोनों चीज़ें, इसका मतलब यही है अगर ये लगातार आपके जीवन में आ रहे हैं, जैसे कि अगर आप फरवरी में ये वीडियो देख रहे हैं तो मार्च में भी ट्रांसफॉर्मेशन होगा और मई मंथ में भी ट्रांसफॉर्मेशन होगा। अगर आप ये बीच में कहीं पे देख रहे हो तो आपको ये दोनों मंथ में ट्रांसफॉर्मेशन होने के चांसेस है। तो आप नए घर में, नए लोगों के साथ, नए आपके खुद के डेवलपमेंट, स्किल्स डेवलपमेंट करके कुछ नए चीज़ों में आप ना एंटर करोगे बहुत ज़्यादा। इंट्यूटिवली मैसेज मुझे ना मोस्ट प्रोबेबली टूर नज़र आ रहा है, यहाँ पे कार से कहीं तेज़ी से जा रहे हो, ये फीलिंग आ रही है। तो ट्रांसफॉर्मेशन लोकेशन का भी हो सकता है, आप लोकेशन चेंज करोगे, प्लेस चेंज करोगे, तब जाके आपके जीवन में फाइनेंस आएगा, प्रॉस्पेरिटी आएगी, क्लैरिटी आएगी। जैसे कि चूज़ न्यू डायरेक्शन भी कहा है, तो आपको लोकेशन चेंज करने की भी ज़रूरत है, इसके बारे में भी ज़रूर सोचिएगा। अगर आप नहीं कर सकते लोकेशन चेंज तो फॉर अ चेंज आप कहीं घूम के आ जाइए। यहाँ पे भी ट्रैवलिंग है, फॉरेन ट्रैवलिंग भी है, तो आप ट्रैवलिंग भी कर सकते हो। थोड़ा सा ना आपको पीस की ज़रूरत है, आप ना कहीं घूम के आ जाओ। सोशली एक्टिवेटेड रहना है, खुद के लिए फिजिकल एक्टिविटी लगा लेना, जिम लगा सकते हो, डांस क्लास लगा सकते हो, कुछ तो आप लगाओ, कम्युनिटी के साथ जुड़ो, समाज के साथ जुड़ो, अकेले मत रहना। आपकी ना रूटीन भी बहुत डिस्टर्ब है, जैसे कि मैं यहाँ पे देख रही हूँ रूटीन डिस्टर्ब है, आपको रूटीन में आने की भी ज़रूरत है, एक अलाइन होने की ज़रूरत है, प्लानिंग की ज़रूरत है। ठीक है गाइस, सो wow, बहुत बेहतरीन रही आपकी रीडिंग। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर कुछ लोग इंटरेस्टेड है टैरो कार्ड सीखने में तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स दी गई है, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं टीम से, तो आपको एकेडमी एंड कोर्स के बारे में डिटेल्स मिल जाएंगी। साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए टैरो विद ISHVARI को, ताकि आपको बेहतरीन से बेहतरीन जितने वीडियोस हैं वो मिल पाए, फिर वो टैरो एजुकेशन के हो या रीडिंग्स के हो, बोथ। अगर आपका स्पेसिफिक कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं, उसके ऊपर वीडियो आपको ज़रूर मिलेगा। तो कैसी लगी ये वीडियो पक्का मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आपने कौन सी पाइल का चुनाव किया ये भी ज़रूर बताइएगा। और आपको अगर दो एनर्जीज फील हो रही है तो आप दूसरे भी एनर्जीज पाइल्स जो है वो देख सकते हैं। अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ इसको ज़रूर शेयर करिएगा। मैं ISHVARI मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में।